Hey guys, स्वागत है आप सभी का GagTech यूट्यूब चैनल में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप purple dot com पर नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करके कैसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि ये मेरा यूट्यूब चैनल है, अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो आप देख रहे होंगे बेल आइकन का बटन, आप इस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो सबसे पहले दोस्तों आपने अपने purple app open कर लेनी है। जब आप इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद दोस्तों जिस आइटम का भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं आपको यहाँ से सर्च बार में उसको सर्च कर लेना है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे कोई फेस क्रीम का ऑर्डर करना है तो मैं यहाँ पे उसका नेम लिख दूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको सर्च कर लूँगा। तो यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट होंगे आपके सामने आ जाएंगे, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं अभी। तो यहाँ से आपको दोस्तों अपनी पसंद का प्रोडक्ट यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है। तो मैं यहाँ पे जिस प्रोडक्ट का भी ऑर्डर करना चाहता हूँ मैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा। तो मान लीजिए दोस्तों मुझे इस आइटम का ऑर्डर करना है, ये जो आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं जिसका प्राइस आ रहा है टू हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम इसके प्रोडक्ट की डिटेल चेक कर सकते हैं, इसके इमेजेस देख सकते हैं, फ़ोटोज़ देख सकते हैं, यहाँ पे जो वीडियो अपलोड है हम उसको भी चेक कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी डिटेल चेक करने के बाद दोस्तों हम स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमें उसका प्राइस देखने के लिए मिल जाएगा। और स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो इसकी इन्फॉर्मेशन दी गई होगी प्रोडक्ट की, वो आपको यहाँ से प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, आप उसको चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रिटर्न पॉलिसी देखने के लिए मिल जाएगी और नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा प्रोडक्ट का रिव्यू, यानी कि यहाँ पे इस प्रोडक्ट के रिव्यू जो कस्टमर्स ने दिए हैं तो यहाँ पे आप उनको रीड कर सकते हैं। उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि इस प्रोडक्ट की कितनी वैल्यू है, क्या है, ये किस क्वालिटी का है और ये अच्छा है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद दोस्तों फाइनली आपको यहाँ पे प्रोडक्ट पे आ जाना है। और प्रोडक्ट के यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप इस पर एड टू कार्ट वाले बटन नीचे आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, तो आपने दोस्तों यहाँ पर इस पर एड टू कार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका प्रोडक्ट आपके कार्ट में ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हैं ऊपर जहाँ पर वन लिखा आ रहा है तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना अपने कार्ट पे और आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका प्रोडक्ट आपके कार्ट में ऐड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपको प्रोडक्ट की प्राइस के डिटेल मिल जाएगी, जो उसका टोटल एम आर पी है वो दो सौ छब्बीस रुपये है और जो आपको डिस्काउंट्स मिल रहा है एम आर पी पर वो बारह रुपये मिल रहा है। तो प्रोडक्ट का सब टोटल अमाउंट है दो सौ चौदह रुपये। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि फोर्टी नाइन रुपीज़ यानी कि उनचास रुपये यहाँ पे ऐड हो गए हैं, जो कि टोटल वैल्यू हो गई है प्रोडक्ट की टू सिक्सटी three rupees, तो ये आपको पे करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टू सिक्सटी थ्री रुपीज़ यहाँ पे शो हो रहा है, तो आपको इतनी पेमेंट करनी होगी जो कि हम अभी नेट बैंकिंग से करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप ऑर्डर करते वक्त किसी भी ऑर्डर पर आप शिपिंग चार्जेस ना पे करें तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको इस पर एक वीडियो बना के दे दूंगा, अपलोड कर दूंगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से देख सकते हैं कि आपको कोई भी शिपिंग चार्जेस पे नहीं करना पड़ेगा ऑर्डर करते वक्त। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब हमें फाइनली प्रोसीड टू पे वाले बटन पर क्लिक करना है, नीचे आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एड्रेस दे देना है, कंप्लीट एड्रेस मोबाइल नंबर के साथ। एड्रेस डालने के बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर बटन शो होगा शिफ्ट टू this address, आपने इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों हम पेमेंट वाले पेज पे पहुँच जाएंगे। तो यहाँ से हमें पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है कि किस मोड के थ्रू हम पेमेंट करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, हम जो इस ऑर्डर की पेमेंट करने वाले हैं वो करेंगे नेट बैंकिंग से, ताकि आप सीख जाओ कि आप नेट बैंकिंग से किसी भी ऑर्डर की पेमेंट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। यहाँ पे आपको देखेंगे नेट बैंकिंग का ऑप्शन आ रहा है, सिलेक्ट बैंक जहाँ लिखा है आपने उस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बैंक की लिस्ट आ रही होगी। आपको यहाँ से अपने नेट बैंकिंग जिसमें है आपका बैंक वो सिलेक्ट कर लेना है। तो जो मोस्ट पॉपुलर बैंक हैं इंडिया की वो यहाँ पे आपको ऊपर शो हो रही होंगी। तो मेरा जो बैंक अकाउंट है जिसमें वो एच डी एफ सी में है, तो यहाँ पे एच डी एफ सी को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे बटन विजिबल हो गया है पे two hundred sixty three rupees, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमें अपने नेट बैंकिंग को लॉगिन करना होगा। यहाँ पे ये हमसे यूज़र आईडी पूछेगा, उसके बाद पासवर्ड पूछेगा। आप नेट बैंकिंग यूज़ करते होंगे तो आपको ये सब चीज़ें पता होंगी। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन पे एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा, वो ओ टी पी आपने डाल देना है और फिर पेमेंट हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे अपना यूज़र आईडी डाल देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पेमेंट प्रोसेसिंग में है। यहाँ पे देख सकते हैं आप दोस्तों मेरे को मैसेज आ गया है कि पेमेंट मेरे अकाउंट से यहाँ पे कट चुकी है और यहाँ पे कांग्रेच लव्स का यहाँ पे मैसेज आ गया है कि मेरा ऑर्डर सक्सेसफुली यहाँ पे प्लेस हो चुका है।
तो दोस्तों इस तरीके से आप नेट बैंकिंग को यूज करके आप अपना यहाँ पे ऑर्डर कर सकते हैं purple dot com पर। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो कुछ भी मैंने आपको इस वीडियो में समझाया आपको सब कुछ ईजिली समझ आ गया होगा। अगर दोस्तों आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा और अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।